नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड में आई हुई ये नई भर्ती यूके ट्रिपल एस सी आयोग द्वारा, यानी कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो भर्ती आई हुई है, उसके विषय में ये विज्ञापन है। आप देख सकते हैं कि इसमें कितने पद, कितनी तारीख को इसकी विज्ञापन तिथि है। आइए देखते हैं कि पशुपालन विभाग के अंतर्गत पशुधन प्रसार अधिकारी के रिक्त 120 पद हैं तथा रेशम विभाग के अंतर्गत जो अधिदर्शक और प्रदर्शक हैं उनके 26 पद हैं तथा निरीक्षक के इसमें तीन पद हैं, अर्थात कुल मिलाकर एक सौ उनचास पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन ये दिया गया है। विज्ञापन की जो तिथि है ये 27 फरवरी को प्रकाशित हुई है, यानी कि आज हुई है। और आप देख सकते हैं कि इसकी जो ऑनलाइन आवेदन की जो प्रारंभ तिथि है ये 2 मार्च से प्रारंभ होगी, यानी कि अभी इसके ऑनलाइन प्रक्रिया प्रारंभ नहीं हुई, यानी कि 2 मार्च से ये प्रारंभ होगी और 31 मार्च इसकी लास्ट डेट है, यानी कि आप 2 मार्च से लेकर 31 मार्च तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो आपका शुल्क जमा करने का है वह आप 2 अप्रैल तक इसमें अपना शुल्क जमा कर सकते हैं। और इसकी जो परीक्षा है उसका अनुमानित समय उन्होंने जून माह में दिया है, जून माह 2020 में दिया हुआ है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि किस किस पद पर कितने पोस्टें हैं। तो आइए इसका विवरण हम आगे देखते हैं। ये जो विवरण है आपको ये जहाँ से आप ऑनलाइन करेंगे इस पर मिल जाएगा और ये पूरा पीडीएफ आप डाउनलोड भी कर सकते हैं यूके ट्रिपल एस सी की साइट पर जाकर। ये देखिए, पशुधन प्रसार अधिकारी, इसमें जो है कुल पद 108 हैं। इसमें पद दिए हैं कि अनुसूचित जाति जो एससी के लोग हैं उनके 20 पद हैं, जिसमें छः वुमेन के लिए यानी महिलाओं के लिए हैं और 14 अदर के लिए हैं। इसी तरह से अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी वर्ग के जो पद हैं इसमें चार पद हैं, जिसमें एक महिला के लिए हैं और तीन अदर के लिए हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के पंद्रह पद हैं, जिसमें चार वुमेन के लिए हैं और ग्यारह अदर के लिए हैं। आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के जो है उनके लिए दस पद हैं, जिसमें तीन महिलाओं के लिए और सात अदर के लिए हैं। सामान्य वर्ग में उनसठ पद हैं, सत्रह महिलाओं के लिए हैं, सैंतीस जो हैं अदर के लिए हैं और इसमें डी एफ एफ के लिए एक और ई एक्स के लिए दो पद इसमें दिए हुए हैं और टोटल जो पदों की संख्या इसमें 108 है।
अगला आप नेक्स्ट देखिए, इसमें जो सीमा आयु अगर सीमा देखें हम तो इसमें सब में 21 वर्ष से लेकर के बयालीस वर्ष तक का व्यक्ति इसमें अप्लाई कर सकता है। और इसकी जो आप क्वालिफिकेशन देखेंगे तो भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से जीव विज्ञान, कृषि, पशुपालन में से किसी एक विषय में उसने स्नातक की डिग्री कर रखी हो, तभी वे इस में अप्लाई के लिए पात्र होंगे। नेक्स्ट देखिए, जो दूसरा पद है इसमें, वो दिया हुआ पशुधन प्रसार अधिकारी। इसमें कुल बारह पद हैं, जिसमें एससी के दो पद हैं और दोनों ही अदर के लिए हैं, वुमेन के लिए कुछ खास इसमें स्पेशल नहीं है। और इसमें एसटी वर्ग के लिए कोई पद नहीं है, ओबीसी के लिए एक पद है और सामान्य वर्ग के लिए नौ पद है, जिसमें दो वीमेन के लिए हैं, यानी कि महिलाओं के लिए हैं और सात अदर के लिए हैं। कुल योग इनका बारह है, बारह पदों पर इसमें भर्ती है। आयु सीमा समय एक ही है, इक्कीस वर्ष से बयालीस वर्ष तक आप इसमें अप्लाई करेंगे। इसकी जो क्वालिफिकेशन है, उत्तराखंड विश्वविद्यालय शिक्षा परिषद या उत्तर प्रदेश शिक्षा परिषद से जीव विज्ञान या कृषि विज्ञान के साथ इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा इसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण की हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो नेक्स्ट है, आप इसमें देखिए, अधिदर्शक या प्रदर्शक रेशम, इसमें पदों की कुल संख्या 26 है, जिसमें एससी के तीन पद हैं, एसटी अनुसूचित जनजाति के एक पद, ये ओबीसी के अन्य पिछड़े वर्ग के लिए इसमें कोई पद नहीं है, तथा आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग के व्यक्ति हैं या छात्र हैं या कैंडिडेट हैं, उनके लिए इसमें दो पद हैं, जिसमें एक महिला के लिए है और एक अदर के लिए है। सामान्य के लिए इसमें बीस पद हैं, जिसमें पाँच महिलाओं के लिए हैं, ग्यारह अदर के लिए हैं, एक डी एफ एफ और दो ई एक्स। ई एक्स का भूतपूर्व सैनिक और डी एफ एफ स्वतंत्रता सेनानी से संबंधित है। अब आप नेक्स्ट देखिए, इसकी क्वालिफिकेशन विद्यालय शिक्षा एवं परिषद उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से जीव विज्ञान समूह के साथ इंटरमीडिएट विज्ञान या कृषि या फिर सरकार द्वारा इसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता हो या आपने पूरी कर रखी हो तो आप इसमें पात्र होंगे। नेक्स्ट देखिए, जो नेक्स्ट पद है निरीक्षक, इसमें कुल तीन पद हैं।
तीन पदों में एक एसटी के लिए है, यानी कि अनुसूचित जनजाति के, और दो सामान्य के लिए हैं। कुल तीन पद हैं। इनकी जो आयु सीमा है सबकी एक ही है, 21 से 42 वर्ष तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो शैक्षिक अर्हता यानी कि क्वालिफिकेशन आप देखिए, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में बीएससी जीव विज्ञान या कृषि और अधिमानता एमएससी प्राणी विज्ञान से, जिसमें कीट विज्ञान एक विषय हो, या एमएससी कृषि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता हो, तो आप इसके पात्र होंगे। जो पेपर होगा उसमें परीक्षा में सामान्य और ओबीसी को 45 प्रतिशत और एसटी और एससी वर्ग के व्यक्तियों को 35 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, अन्यथा वे लिखित परीक्षा में अनर्ह माने जाएँगे, अयोग्य माने जाएँगे। ये आपको सारी नियम जो है एग्ज़ाम के समय पर पता चल जाएँगे, क्योंकि इसमें एक बट्टा चार की माइनस मार्किंग है। और आगे देखिए कि इसमें जो है, जो आयु की गणना है वो एक जुलाई 2019 से की जाएगी। अब आप देखिए कि इसमें आपका कितना शुल्क लगेगा। तो आइए हम देखते हैं कि इसमें हमारा कितना शुल्क लगेगा, किसको कितना शुल्क देना है। तो जो इसमें सामान्य और ओबीसी वर्ग के व्यक्ति हैं उनके लिए इसमें आवेदन शुल्क जो है वो तीन सौ रुपये है। और एसटी के लिए, एससी, दिव्यांग व्यक्ति जो आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति हैं, इन सब के लिए डेढ़ सौ रुपये शुल्क है। अधिक जानकारी के लिए आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। ये आपको पीडीएफ जो है यूके ट्रिपल एस सी की साइट पर मिल जाएगा और आप वहाँ से ले सकते हैं। ये रही विभाग की site W W dot triple S C dot U K dot G O V dot I N. इससे आप ये देख सकते हैं और समय से पूर्व आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नमस्कार।